दुनिया का सबसे प्राचीन इतिहास भारतिय इतिहास माना जाता है और उसी इतिहास से प्राप्त बहुत से एतिहासिक स्थल स्मारक तथा इमारते हमें विरासत में मिली है उन्ही में से एक है सांची का स्थूप जो एक बौध स्मारक है यह तीसरी शताब्दी इसा पूर्व से बारहवी शताब्दी के बीच के है यह स्टूप आज के समय में एक प्रसिद्ध पर्यटक स्थल है जो भोपाल शहर से लगभग 46 किलो मीटर दूर सांची गाउं में स्थित है यहाँ पर तीन स्टूप हैं और ये देश के सरवाधिक सनरक्षित स्टूपों में से एक है इसकी उचाई लगभग 16.4 मीटर है और इसका व्यास 36.5 मीटर है सांची के स्टूप की संरचना और शिल्पकारिता को देखते हुए इसे 1989 में यूनिस्को की विश्व विरासत स्थल सूची में भी शामिल किया जा चुका है आखिर होता क्या है स्टूप? दरसल स्टूप पवित्र बौध स्थल होते हैं जिन्हें चैत्य भी कहा जाता है इनका उप्योग पवित्र बौध अवशेशों को रखने के लिए किया जाता है और वहाँ पर भगवान गौतम बुद्ध की आराधना की जाती है सांची के स्टूपों का निर्मान कई काल खंडों में हुआ है जिसे इसा पूर्व तीसरी सदी से बारहवी सदी के मध्य में माना गया है इसा पूर्व 483 में जब गौतम बुध ने देह त्याग किया तो उनके शरीर के अवशेशों पर अधिकार जमाने के लिए उनके अनुयाई राजा आपस में लड़नेच गड़ने लगे अंत में एक बौध संत ने समझा बुझा कर उनके शरीर के अवशेशों के हिस्सों को उनमें वित्रित कर समाधान किया इन्हें लेकर आरंभ में आठ स्टूपों का निर्मान हुआ और इस प्रकार गौतम बुद्ध के निर्वान के बाद बौध धर्म का प्रचार प्रसार इन स्टूपों को प्रतीक मानकर होने लगा सांची के स्टूप दूर से देखने में भले ही मामूली अर्धगोलाकार सनरचनाय लगती हैं लेकिन इनकी भव्यता, विशिष्टता एवं कलात्मक बारी किया सांची आकर देखने पर ही पता चलती है सांची स्टूप के बारे में रोचक तथ्य इन स्टूपों की खोज वर्ष 1818 में एक ब्रिटिश अधिकारी जनरल टेलर ने की थी जिसके बाद ब्रिटिश सरकार ने सर जौन मार्शल को इसके पुनदनिर्मान का कार्यभार सौपा था वर्ष 1912 से 1919 तक इस स्टूप की संग्रचना कर इसे पुनध खड़ा किया गया इस स्टूप के निकट सबसे प्रसिद्ध अशोक स्तंभ है जिसमें सारनात की तरह चार शेर शामिल है साथ ही यहां बड़ी संख्या में ब्राहमी लिपी के शिलालेक पाए गए है सर जौन मार्शल ने वर्ष 1919 में इसे संग्रक्षित रखने के लिए एक पुरातात्विक संग्रहाले की स्थापना की जिसे बाद में साची पुरातत्व संग्रहाले में परिवर्तित कर दिया गया सांची नामक स्थान का गौतम बुद्ध द्वारा कभी भी दौरा नहीं किया गया था, भले ही आज इस स्थान पर बौध धर्म का अपना एक एतिहासिक महत्व हो, इस स्थूप का निर्मान बौध अध्ययन और बौध शिक्षाओं को सिखाने के लिए किया गया था सांची स्थूप का इतिहास इस एतिहासिक स्थूप का निर्मान मौर्य सामराज्य के प्रसिध शासक अशोक द्वारा तीसरी शताबदी इसापूर्व में किया गया था, इसके केंद्र में एक अर्धगोलाकार इंटो द्वारा निर्मित धाचा था, जिसमें भगवान अशोक की पतनी महादेवी साक्यकुमारी को सौपा गया था, जो विदिशा के व्यापारी की ही बेटी थी, सांची उनका जन्मस्थान और उनके और समराथ अशोक के विवाह का स्थान भी था, ये स्थूप प्रेम शांती, विश्वास और साहस के प्रतीक हैं, इस सांची के स्थूप दूर से देखने में भले ही मामूली अर्धगोलाकार संरचनाएं लगती हैं, लेकिन इनकी भव्यता, विशिष्टता एवं कलात्मक बारी किया सांची आकर देखने पर ही पता चलती है कर देखने ले एगते हैं, इस देखने पता उत्ता शांती हैं